दोस्तों, money psychology money mindset video series के आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि पैसा हमारे बिहेवियर के बारे में, हमारे कैरेक्टर के बारे में बहुत कुछ बताता है। आपके पास जब पैसा आता है तो आप उसे किस तरह से खर्च करते हैं, आप अपने पैसे को किस तरह से Manage करते हैं, आप पैसे को किस तरह से देखते हैं, आप पैसे को कितनी वैल्यू करते हैं, इस सारी बातों से समझ में आता है कि आपका जो कैरेक्टर है वो क्या है, आप किस तरह के इंसान हैं, आपकी लाइफ में जो प्रायोरिटीज है वो क्या है। और इसी चीज को समझते हुए जेम्स फ्रिक का एक कोट है जिसमें वे कहते हैं कि don't tell me where your priorities are, show me where you spend your money and I will tell you what they are. यानी कि यहाँ पे अगर आप ध्यान से अपने हर महीने के खर्च को अगर आप नोट करें और नोट करने के बाद से ये देखें कि आपके मेजर जो पैसे हैं वो कहाँ पे खर्च हो रहे हैं, और जब आप ध्यान से अपने खर्चों के पैटर्न को देखेंगे, समझेंगे कि आपके मेजर जो पैसे हैं वो कहाँ-कहाँ पे खर्च हो रहे हैं, क्या वो गाड़ी, क्या वो किसी गैजेट, क्या वो किसी दूसरी चीज में खर्च हो रहे हैं, तो उस हिसाब से आप जरूर ये समझ पाएंगे कि आपकी लाइफ की प्रायोरिटीज क्या है, कौन सी चीज को आप अपनी लाइफ में सबसे ऊपर रखते हैं और उस चीज के ऊपर आप जम के पैसे खर्च करते हैं। तो इससे आपका जो कैरेक्टर है वो डिफाइन हो जाता है कि आप अपने पैसे को यहाँ पे खर्च कर रहे हैं, यानी कि आपके लिए ये चीज सबसे ज्यादा जरूरी है और वो चीज कुछ भी हो सकता है। दोस्तों ध्यान दीजिए कि यहाँ पे बेसिक नीड्स की बात नहीं हो रही है, बल्कि बात हो रही है कि आप वांट्स के अंदर जो वांट्स की कॉलम है उसके अंदर क्या खर्च कर रहे हैं, जो आपकी रोटी कपड़ा मकान की जरूरत है। इसके बाद जो आप मैक्सिमम पैसे खर्च कर रहे हैं वो कहाँ पे खर्च कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे अगर आपका ज्यादातर पैसा शॉपिंग में या फिर यहाँ पे किसी और चीज पे खर्च हो रहा है, तो ऐसा समझिए कि आपकी लाइफ में एक प्रायोरिटीज बन चुकी है वो शॉपिंग, उस तरह के खर्च करना। और जब तक आप इस पैटर्न को समझते हुए अपने इस पैटर्न को ब्रेक नहीं करेंगे तब तक आप हो सकता है कि जाने अनजाने उस प्रायोरिटीज पे आप बहुत सारे पैसे खर्च करते रहेंगे। तो लेसन बहुत ही सिंपल है कि आपको अपने खर्च करने के पैटर्न से ये पता चल जाएगा कि आप किस तरह के इंसान हैं, आपकी लाइफ में प्रायोरिटीज क्या है। अगर तो आप सही जगह पे अपने पैसे को खर्च कर रहे हैं, यानी कि आपकी लाइफ की जो प्रायोरिटीज है, जो दिशा है वो सही है, आप सही राह पे चल रहे हैं। लेकिन अगर आपको ये समझने के बाद कि आप एक्चुअल में पैसे कहाँ पे खर्च कर रहे हैं, तो उससे आप समझ पाएंगे कि आपकी लाइफ का पैटर्न क्या है। और अगर आप कहीं गलत चीजों पे पैसे खर्च कर रहे हैं, जहां पे आपको अननेसेसरी खर्च नहीं करना चाहिए, जहां पे आप खर्च करना नहीं चाहते हैं बट जाने अनजाने आप वहां पे खर्च कर रहे हैं, तो उस पैटर्न को आप ब्रेक करिए और वहां पे खर्च करना बंद करिए। अदरवाइज अगर आप इस तरह की गलत चीजों पे खर्च करते रहे जो कि आपकी लाइफ की प्रायोरिटीज नहीं है, तो आप गलत दिशा में भागते रहेंगे। तो आपके पास चाहे जितने भी पैसे आ जाए उस गलत दिशा से वो निकल जाएंगे और आपके पास कुछ भी पैसे बचने वाले नहीं हैं। तो I hope कि आप इस मैसेज को, इस Money Lesson को, इस money Mindset को आप जरूर समझ पाएंगे और लाइफ पे अप्लाई करेंगे कि आप आज ही इस पैटर्न को समझने की कोशिश करेंगे, अपने खर्चों को देखने की कोशिश करेंगे कि आप पूरे महीने में जो आपकी इनकम होती है उसमें आपका जो बेसिक नीड्स है उसके बाद से जो मेजर खर्चा है जो वांट्स की कैटेगरी में वो कहाँ पे खर्च हो रहा है, ताकि आप समझ पाएं कि आपकी लाइफ में आपकी जाने अनजाने जो प्रायोरिटीज है वो क्या है, आप कहाँ पे खर्च कर रहे हैं, उस चीज़ों को कैसे आप कंट्रोल कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो लेसन पसंद आया हो तो लाइक और शेयर जरूर करिए। अंत में इस वीडियो को देखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।